हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है निखिल और मैं आज आप सभी लोगों के बीच एक नई वीडियो के साथ आया हूं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे एक नई जॉब और वैकेंसी के बारे में। तो आप लोगों को क्या करना है, वीडियो को कंप्लीट देखना है बिना स्किप किए, और वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। चलिए दोस्तों बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। तो एक बार फिर से मैं सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत करना चाहता हूँ हमारे TDP channel में। तो चलिए दोस्तों मैं आप लोगों को बताता हूं कि वो कौन सी वैकेंसी जो है निकाली गई है। तो वो वैकेंसी जो है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा निकाली गई है इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम का। तो हर एक स्टेट का अपना इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम होता है। जैसे कि मैं बिहार से हूं तो बिहार का बिहार इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम होता है, जिसको हम लोग बीपीएससी भी कहते हैं। तो हर एक स्टेट का अपना अपना इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम होता है। तो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जो है इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम निकाला गया है और ये वैकेंसी जो है 2021 की वैकेंसी है। 2021 में ये निकल चुकी है, जो कि उसको कैंसिल कर दिया गया था, जो कि फिर से 22 में निकाली गई है। और 22 में ये दूसरा बार निकाली गई है, क्योंकि 22 में एक बार निकल चुका है। और जो लोग भी फर्स्ट टाइम अप्लाई किए हुए हो उन लोगों को घबराना नहीं है, क्योंकि उन लोगों का भी एग्ज़ाम होगा। सेकंड वालों के लिए इसलिए निकाला गया है क्योंकि जिन लोगों का भी डिग्री क्लियर नहीं है, कोई कारणवश उन्होंने अप्लाई नहीं किया है, उन सभी लोगों के लिए है। तो, तो कम दिनों का टाइम दिया गया है, इन दिनों तक आपको अप्लाई करना है। और इसका ऑनलाइन जो आवेदन करने का जो तिथि यहाँ पे दिया गया है वो छः तारीख से लेकर पंद्रह तारीख तक आपका ओनली दिया गया है। तो बहुत कम ही टाइम आप लोगों को दिया गया है। और इसका एग्ज़ाम जो है आपको नेक्स्ट मंथ में 22 तारीख को होने वाला है। और साथ ही साथ मैं ये भी आप लोगों को बता दूं तो इसका जो एडमिट कार्ड है इशू कर दिया जाएगा एग्ज़ाम से पाँच दिन पहले, जो कि सत्रह तारीख के दिन में आपका निकाला जाएगा। तो, तो इन सभी चीज़ को मैं नोटिफिकेशन के माध्यम से आप लोगों को अभी दिखा भी दूंगा। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आप लोगों को बता दूं तो जो आपका पोस्टिंग होने वाला है वो असिस्टेंट इंजीनियर के तौर पे होने वाला है, जिसको हम लोग यही कहते हैं। और साथ ही साथ मैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करूं तो अगर आपने बीटेक किया है सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल से, तो आप लोग बिल्कुल भी इसमें एलिजिबल हो। सभी का जो सीट है अच्छी खासी निकाली गई है। साथ ही साथ मैं आप लोगों को सैलरी की बात करूँ तो इसमें जो सैलरी आप लोगों को मिलने वाली है वो छप्पन हज़ार से लेके एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ तक मिलने वाली है, I think मेरे को जहाँ तक लग रहा है। तो इतना तक आपको मिलने वाली है, जो कि आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मैं अभी आप लोगों को दिखा भी दूंगा। तो चलिए दोस्तों मैं आप लोगों को नोटिफिकेशन के माध्यम से दिखाने का कोशिश करता हूँ। तो अब जो है मैं आप लोगों को मोबाइल पे ही बताऊंगा, क्योंकि लैपटॉप में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है एडिटिंग में, इसलिए आप लोगों को अब मोबाइल पे ही बताऊंगा। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को डिस्प्ले पे दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जो है यहाँ पे वैकेंसी जो है निकाली गई है। यहाँ पे आप लोग देख भी सकते हो, जो कि इंदौर के अंदर में आता है। और यहाँ पे जो वैकेंसी जो है ये 2021 की वैकेंसी है, यहाँ पे इन्होंने मेंशन भी किया है। तो इसका नोटिफिकेशन जो है तीस तीन दो हज़ार बाईस को मतलब लॉन्च किया गया था, यहाँ पे देख भी सकते हो। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा दूँ तो आप लोग ऑनलाइन आवेदन जो है यहाँ पे छः तारीख से लेके पंद्रह तारीख तक आप लोग अप्लाई इसमें कर सकते हो। यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर दिया है। फिर मैं आप लोगों को बताता हूँ कि इसका एग्ज़ाम डेट कब निकाला गया है, जो कि मैंने आपको बताया भी है।
इसका एग्ज़ाम डेट जो है बाईस पाँच दो हज़ार बाईस को निकाला गया है, जो कि रविवार पड़ने वाला है। यहाँ पे आप लोग देख भी सकते हो। और साथ ही साथ ये भी आप लोग देख सकते हो कि प्रवेश पत्र जो है मतलब एडमिट कार्ड आपका जो है सत्रह तारीख को यहाँ पे लाया जाएगा, जो कि यहाँ पे आप लोग देख भी सकते हो। और दोस्तों मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा दूँ तो यहाँ पे विज्ञापन संख्या सोलह दो हज़ार इक्कीस, तीस बारह दो हज़ार इक्कीस को ये निकाला गया था, जो कि इसको कैंसिल कर दिया गया था। तो फिर से इसका वैकेंसी जो है बाईस में निकाला गया है। पहली बार तो निकल चुका है, दूसरी बार निकाला गया है। तो चलिए दोस्तों मैं आप लोगों को बताता हूँ कि कौन से ब्रांच में कितना सीट खाली है। तो जो यहाँ पे पहला जो ब्रांच आता है वो सिविल का ब्रांच आ रहा है, यहाँ पे देख सकते हो, और सहायक यंत्री मतलब एई के पोस्ट के लिए आया है। तो यहाँ पे जो है लोक निर्माण विभाग, पहला जो विभाग है लोक निर्माण विभाग है, जो कि जनरल वालों के लिए चौदह, एससी वालों के लिए आठ, एसटी दस, ओबीसी चौदह, ईडब्ल्यूएस पाँच, और टोटल जो वैकेंसी इसमें निकाली गई है फिफ्टी वन निकाली गई है। सेकंड फिर सेकंड नंबर पे आता है वो पंचायती एवं ग्रामीण विकास विभाग, जिसमें कि टोटल जो वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है वन थर्टी नाइन निकाली गई है, और जल संसाधन विभाग में एक सौ अस्सी निकाली गई है, और फिर लोक स्वास्थ्य यांत्रिक विभाग में तैंतीस निकाली गई है, और नागरिक विकास एवं आवास विभाग में चौबीस यहाँ पे निकाली गई है। तो जो टोटल सिविल का यहाँ पे सीट निकला है वो चार सौ सत्ताईस यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है सिविल के लिए। फिर हम लोग नेक्स्ट जो है ब्रांच में आते हैं वो है इलेक्ट्रिकल के लिए। तो इलेक्ट्रिकल वालों के लिए है लोक निर्माण विभाग में अट्ठाईस सीट यहाँ पे निकाली गई है, और जल संसाधन विभाग में छः सीट यहाँ पे निकाला गया है। तो जो टोटल सीट है आपका थर्टी फोर सीट यहाँ पे निकाला गया है, और वही मैकेनिकल वालों के लिए ओनली फाइव सीट यहाँ पे निकाला गया है। तो ये जॉब जो है ऑल इंडिया अप्लाई है, तो जो लोग भी बीटेक किए हुए हो इन तीनों ब्रांच से तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे पद का नाम जो है असिस्टेंट इंजीनियर यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर दिया है, और ये जो है आपका पद अस्थायी होगा, मतलब परमानेंट होगा। और ये जो विभाग है लोक निर्माण विभाग का है, और ये जो है आपका सिविल डिग्री होना चाहिए किसी भी इंस्टीट्यूट से, ये इन्होंने यहाँ पे लिखा है। और इसमें जो काम आपका करना है वो सड़क, पुल, भवन निर्माण, ये सब के अंतर्गत आपको काम करना है। और राज ये जो है आप, आपका इसमें जो वेतन मिलने वाला है वो एक लाख छप्पन हज़ार से लेके, सॉरी, इसमें जो आपका वेतन मिलने वाला है पंद्रह हज़ार छः सौ से लेके उनचालीस हज़ार एक सौ तक, प्लस चौवन सौ Grade Pay आपका मिलने वाला है। तो लगभग आपका पचास हज़ार प्लस इसमें जो है पेमेंट आपका बनने वाला है। तो ये यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर दिया है। छठे वेतन बे छठे वेतन आयोग अनुसार वेतन का मतलब आपको दिया जाएगा। तो ये है। फिर ये जो है पद फिर से असिस्टेंट इंजीनियर के लिए निकाला गया है पंचायती ग्रामीण विकास के लिए। इसमें जो आपका सैलरी बनने वाला है वो भी लगभग उसी के रेंज में आपका तो इसमें जो आपका सैलरी बनने वाला है छप्पन हज़ार एक सौ से लेके एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ तक आपका सैलरी इसमें बनने वाला है, जो कि इन्होंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। और दोस्तों मैं आप लोगों को एक और चीज़ बताना भूल गया हूँ, यहाँ पे पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग में जो आपका जो पद होगा वो अस्थाई होगा, क्योंकि उसका कोई परमानेंट आपका नहीं होगा। तो यहाँ पे इन्होंने मेंशन यहाँ पे कर दिया है। फिर थर्ड नंबर पे आप यहाँ पे असिस्टेंट इंजीनियर का देख सकते हो, ये भी अस्थाई रहेगा, जल संसाधन विभाग में होगा। और इसमें जो आपको सैलरी मिलने वाला है पंद्रह हज़ार छः सौ से लेकर उनचालीस हज़ार एक सौ तक, जो कि इसमें भी आपका चौवन सौ Grade Pay आपका मिलने वाला है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, तो आगे बढ़ेंगे तो आगे यहाँ पे देख सकते हो फिर से यहाँ पे जो है असिस्टेंट इंजीनियर का निकाला गया है और ये भी अस्थाई है, अस्थाई है सॉरी। और लोक स्वास्थ्य यांत्रिक विभाग है, इसमें जो अभी आपका सैलरी बनने वाला है वो छप्पन हज़ार एक सौ से लेके एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ तक बनने वाला है। फिर यहाँ पे देख सकते हो कि असिस्टेंट इंजीनियर फिर से निकाले गए, ये आपका अस्थाई है जो कि नागरिक विकास एवं आवास विभाग के तरफ से निकाला गया है। इसमें जो आपका सैलरी बनने वाला है छप्पन हज़ार एक सौ से लेके एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ तक बनने वाला है। तो ये जो है आपका अस्थाई है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग इलेक्ट्रिकल वालों के लिए आ जाते हैं। तो सहायक यंत्री मतलब इसमें ये भी आपका एई के तौर पे है और ये जो है अस्थाई है आपका लोक निर्माण विभाग है। और फिर आपका इलेक्ट्रिकल डिग्री होना चाहिए कोई भी इंस्टीट्यूट से, ये इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है। और इसमें जो आपका वेतन मिलने वाला है पंद्रह हज़ार छः सौ से लेकर उनचालीस हज़ार एक सौ तक मिलने वाला है और चौवन सौ Grade Pay इसमें मिलने वाला है। और फिर, फिर आगे बढ़ते हैं तो इलेक्ट्रिकल वालों के लिए एक और वैकेंसी है जो कि वो भी यही के पोस्ट पे है और ये जो है आपका अस्थाई है और जल संसाधन विभाग है। और इसमें जो आपका सैलरी मिलने वाला है पंद्रह हज़ार छः सौ से लेके उनचालीस हज़ार एक सौ तक मिलने वाला है। और इसमें जो आपका Grade Pay होगा वो चौवन सौ Grade Pay होगा। तो यहाँ पे आप अपना देख लेना, तो जो विभाग आपका है वो अपना देख लेना। फिर हम लोग मैकेनिकल वालों के लिए भी देख लेते हैं। तो मैकेनिकल वालों यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे इन्होंने लिख दिया है आपका डिग्री होना चाहिए बीटेक का कोई भी इंस्टीट्यूट से, यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर दिया है। और जो आपका इसमें सैलरी बनने वाला है वो छप्पन हज़ार एक सौ से लेके एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ तक बनने वाला है। तो ये चीज़ यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर दिया है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो इसका डेट जो निकाला गया है, ऑनलाइन जो तारीख निकाला गया है छः चार दो हज़ार बाईस से लेकर पंद्रह चार तक रात्रि बारह बजे तक। सत्रह तारीख को आपके फॉर्म में कोई गलत गलत हो जाता है तो उस समय सत्रह तारीख को आप सुधार सकते हो रात्रि के बारह बजे तक। ये है इन्होंने ऑप्शन दिया है। और इसका एग्ज़ाम डेट जो है यहाँ पे बाईस पाँच दो हज़ार बाईस को लिख दिया है इन्होंने, दोपहर बारह बजे से लेके आपका तीन बजे तक एग्ज़ाम यहाँ पे होने वाला है। ये चीज़ यहाँ पे मेंशन कर दिया है। और आप लोगों का एग्जामिनेशन सेंटर जो यहाँ पे होने वाला है, यहाँ पे मेंशन इन्होंने किया है इंदौर, भोपाल, फिर जो है जबलपुर तथा ग्वालियर परीक्षा केंद्र आपका होने वाला है। तो ये चीज़ यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर दिया। आप लोगों को मैं पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोगों को सिंपली जाके डाउनलोड करके एक बार अपने से पढ़ लेना है। और दोस्तों मैं आप लोगों को एक और चीज़ बता दूं तो एमपी सरकार के द्वारा जो है यहाँ पे एक और चीज़ यहाँ पे मेंशन किया गया है, जो भी आपका एग्जामिनेशन सेंटर जो होगा वो 10 दिन पहले आपको एसएमएस या मेल के द्वारा बता दिया जाएगा, यहाँ पे जो कि यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर दिया है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों जि-, जितना तक हम लोगों ने देखा है, ये जो है अभी जो डेट निकाला गया है करंट में 6 तारीख से 15 तारीख तक का, ये वैकेंसी का सीट इतना निकाला गया है। जो लोग भी अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि 30 जनवरी से लेके 1 मार्च तक जो डेट निकाला गया था उसका भी पीडीएफ जो है इसके नीचे दिया गया है, मैं अभी आप लोगों को दिखा देता हूं। तो हम लोग जस्ट उसी पीडीएफ में स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो विज्ञापन संख्या यहाँ पे 30/12 को जो एग्ज़ाम था वो निकाला गया था और आवेदन करने का अंतिम जो तिथि था यहाँ पे देख सकते हो 1/3/2022 को था, जो कि 1 मार्च तक था। तो ये जो है आप देख सकते हो। और 1 मार्च तक पहले जो वैकेंसी निकाला गया था इसी साल में जो 1 मार्च तक, 30 जनवरी से लेके 1 मार्च तक, उसका यहाँ पे ये पीडीएफ दिया गया है। तो इसको बताने का कोई ज़रूरत नहीं बनता हम लोगों को। हम लोगों का जो काम था, हम लोगों का ये जो पीडीएफ था इतना ही दूर तक था, जो कि यहाँ पे हम लोगों ने देख लिया है अच्छे से। तो दोस्तों आई होप आप लोगों को जो भी मैंने चीज़ आप लोगों को बताया है वो समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया है तो आप लोगों को क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में मैं नोटिफिकेशन का लिंक दे दूँगा और वेबसाइट का भी मैं लिंक दे दूंगा, आप वेबसाइट से भी जाके चेक कर लेना। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आप लोगों को एक और चीज़ बता दूं, तो अगर हमारे इस TDP चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ बेल आइकन के घंटे को भी दबा लो ताकि आपको नई टेक्निकल और नॉन टेक्निकल से रिलेटेड सभी वीडियो की अपडेट आपके मोबाइल पर जल्द से जल्द मिल सके। और दोस्तों हमारे इस चैनल पे Autocad का सीरीज चलाया जाता है, कैड से रिलेटेड जितने भी सॉफ्टवेयर होते हैं उन सभी चीज़ को मैं इस चैनल के माध्यम से सिखाता हूं। तो आप लोगों को जो लोग भी Autocad ये सब कैड से रिलेटेड जितने भी सॉफ्टवेयर होते हैं उसमें अगर इंटरेस्टेड रखते हो तो आप लोगों को इस चैनल से ज़रूर से ज़रूर जुड़ना है। और साथ ही साथ मैं ये भी आप लोगों को बता दूं, अगर आपने अभी तक TDP के सोशल मीडिया को फॉलो नहीं किया है तो उसको ज़रूर जाके फॉलो करो। डिस्क्रिप्शन में सभी का लिंक मैंने दे दिया है, तो आपको जाके सिंपली फॉलो एवं ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि मैं उस पर सारे अपडेट देते रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले इजाज़त चाहते हैं, स्वस्थ रहें, अपने और अपने परिवार का ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल रखें। So thank you so much दोस्तों।